हेलो गाइज वल्कम बैक तो माय चैनल आज मैं आपके लेकर आए हूँ एक और नया और यूसल परड़क्ट जिसका मैं आज रिव्यू करने वाला हूँ आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और चैनल सस्क्राइब करना ना पूलें चलिए शुरू करते हैं गाइज यह आए पोटेबल सीलिंग मशीन कुछ इस तरह का बॉक्स मिलता है बॉक्स कर नस्ता इउंशिट बताई हुई है चलिए बॉक्स को खोलते हैं और देखते हैं क्या-क्या मिला है यह मशीन अभी एक साइड में और क्या मिला है देखते हैं यह है यूजर मैनुल औ में और देखते हैं सीलिंग मशीन को यह मशीन काफी ज्यादा छोड़े साइज में है यह पावर बटन यहां पर ए लेडी लाइट मशीन को अन करने पर ब्लू लाइट अन होती है अब दो पुश बटन पीछ वाला बटन है कटर और आगे वाला बटन है सीलिंग को और यह चार्जन्गे वाट आप से भी चार्ज़न को उस्हारे सकते हैं इसे जो कोई मशीन की बाते अब करते हैं ZL टेस्ट, मशीन ZL में काम करती है कि नहीं तो मेरी किचन में जो भी खुले होई पैकेट्टे तीस सारे पैकेट लेआया हूं सारे पैकेट अलग अलग है कोई मोटा है इन सब को सील करके देखेंगे मशीन को फर्स टाम यूज करने से पहले आपको मशीन को फुल चार्ज करना है और यूज करने से पहले 15 सेकंड ओन करना है जिससे मशीन गरम हो जाए चलिए देखते हैं सील होती है कि नहीं गाइस सील तो हो गई है मशीन अच्छे दे काम कर रही है पर अभी बागी पैकेट को भी सील करकर देखते हैं काइस सारे पैकेट सील हो गए है यह लास्ट वाला पैकेट नॉर्मल पैकेट से दोड़ा अलग है इसमें ट्रॉट डबल कोटेंग वाला है इसको सील करकर देखते हैं गाइस सेल तो हुआ है पर बीच वीच में रह गया है तो फिर से करके देखते हैं धीरे धीरे करेंगे तो गाइस सील हो गया है अब आपके खुलियोए पैकेट ना खराब होंगे ना सीलेंगे ना कोई गिनने का डर ना कोई वेस्टेज क्योंकि आप खुलियोए पैकेट को वाफिस सील कर पाएंगे इस मशीन से इस मशीन का प्राइज है 3.99 रुपीज गाइस मशीन काफी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वीडियो पसन आवे तो वीडियो को लैक करना ना बुलें आज के लिए इतना ही मिलते हैं आपसे जल्दी एक और नहीं वीडियो के साथ थैंस वर वाचिंग एंड की सपोर्टिंग